इस वीडियो में मैं बात कर रहा हूँ रिगार्डिंग सी एच एस एल के पोस्ट प्रेफरेंस से रिलेटेड। बहुत सारे लोगों के मैसेज आने लग रहे हैं रिगार्डिंग पोस्ट प्रेफरेंस को लेकर के, बहुत कन्फ्यूज़न बन गया है। और ये वाकई मैंने कुछ दिन पहले आपसे कहा ही था कि जॉब मतलब जो एग्ज़ाम्स होते हैं, पेपर होते हैं, पेपर से बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट टास्क होता है ये पोस्ट प्रेफरेंस भरना। इतनी सारी पोस्ट है, किसको ऊपर रखें किसको नीचे रखें, home posting, salary, study time, ये सब बहुत कंफ्यूज कर देता है आपको और बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं, राइट। तो आ, उसी से रिलेटेड ये वीडियो है आपका पोस्ट प्रेफरेंस से रिलेटेड। जो लोग मुझे मैसेज कर रहे हो मैं उसके रिगार्डिंग भी अपडेट देने वाला हूँ, तो ध्यान से देखना। इस वीडियो में मैं बात कर रहा हूँ, कुछ पोस्टें मैंने उठाई हैं जो केवल आपको दिल्ली ही पोस्टिंग देगा, यानी अगर आप इसको भरते हो तो आपको दिल्ली ही मिलेगा। अच्छा, मैं पहले आपको एक चीज़ श्योर कर दूँ, क्या श्योर कर दूँ कि अगर आप वैकेंसी चार्ट देख रहे हो, जिसको वैकेंसी चार्ट नहीं पता, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहाँ से मुझे मांग लेना एसएससी का सी एच एस एल 2018 का जो वैकेंसी चार्ट है आपका, उसमें अगर किसी पोस्ट के आगे मिनिस्ट्री वर्ड लिखा हुआ है, मंत्रालय लिखा है, इसका ये मतलब नहीं है कि उसकी पोस्टिंग दिल्ली है। जैसे आप मान लीजिए मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में देख रहे हो, एलडीसी की पोस्ट है, तो आपको लगेगा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का हेड ऑफिस दिल्ली है तो उसकी पोस्टिंग दिल्ली होगी। लेकिन प्यारे बच्चे, इसकी पोस्टिंग ऑल इंडिया है, या ऐसे ही करके जिस जिस वर्ड के आगे मिनिस्ट्री लिखा है उसको लेकर कंफ्यूज मत होइएगा। कई बार ऐसा देखा गया कि लोग मिनिस्ट्री नाम सुन के या सिर्फ नेट पे सर्च कर लेते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ, जैसे ये कोई भी एक एक्स वाई जेड मिनिस्ट्री है और आपने उसको सर्च किया तो उसका दिल्ली में ऑफिस आया, आपको लगेगा दिल्ली पोस्टिंग होगी, आपके मार्क्स अच्छे थे लेकिन आपको नॉलेज, तो ये सब कुछ चीज़ें इनको ध्यान रखना है। सबसे पहली पोस्ट ली गई है वो एम ई ए की एल ट्वेंटी फोर है। देखो एम ई ए के अंदर दो पोस्टें हैं आपकी, एक सेंट्रल पासपोर्ट ऑफिस के अंदर और एक मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के अंदर। सेंट्रल पासपोर्ट ऑफिस जो आपका होता है उसमें दिल्ली में पोस्टिंग नहीं मिलती है पूरी की पूरी, ये ऑल इंडिया लेवल पर पोस्टिंग है। टोटल 16 जगह हैं जहाँ पर पासपोर्ट ऑफिस में पोस्टिंग मिलती है, राइट। अगर आप प्योर एल ट्वेंटी फोर वाली पोस्ट लेते हो जिसकी कट ऑफ बहुत हाई रहती है, आपको ये पता है, तो इसकी पोस्टिंग श्योर शॉट दिल्ली में ही रहती है आपकी, है ना। और जो लोग दिल्ली की ऑप्ट करने की सोच रहे हो और जिनके मार्क्स काफ़ी हाई रेंज में है, क्या कट ऑफ जाएगी अभी इस पर हम बहस नहीं करेंगे, मैं सिर्फ दिल्ली बेस्ड जॉब की बात कर रहा हूँ, तो उसकी हम डिस्कशन कर ही रहे हैं, वीडियो में उस पर भी लेके आ रहा हूँ, तो ये आपको मिलेगी। देखिए ये आपको नोटिस मिल जाएगा जिसके रिगार्डिंग सेंट्रल पासपोर्ट ऑफिस का है, टेलीग्राम पे ले लेना, अगर आप देख पा रहे हो तो पढ़ लेना। इसमें लिखा है साफ साफ कि 16 जगह पर पोस्टिंग होती है सेंट्रल पासपोर्ट ऑफिस, और वो जो 16 स्टेट है ये आपके सामने लिखा हुआ है, जो 16 जगह है यहाँ पर, राइट। तो हो सकता है आप में से कोई इसमें से रहता हो तो वो अपने स्टेट के लिए भी देख सकते हो, तो ये वो है आपका, राइट। अच्छा, दूसरी पोस्ट है A F H Q armed force headquarter, ministry of defence के अंदर आता है। Post code L thirty seven है, ये पोस्ट कोड जरूर ध्यान रखना है एल थर्टी सेवन, बिकॉज कई बार मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस लोग सुन लेते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आपका वो भी आता है, जैसे ऑर्डिनेंस फैक्ट्री भी आती है जिसमें गन वगैरह बनते हैं, वो ध्यान रखिएगा, उसकी ऑल इंडिया पोस्टिंग होती है।
तो इसकी l अगर आप L thirty seven A F H Q देख रहे हो तो इसकी पूरी की पूरी पोस्टिंग दिल्ली में ही है पूरा। कुछ बेनिफिट्स जैसे मैंने बताया था आपको कैंटीन कार्ड वगैरह और डिफेंस का एक रहता है अपना, तो ये बड़ा अट्रैक्ट करता है आपका। तो ये अगर पोस्ट आप ऑप्ट करते हो तो आपको श्योर शॉट सिर्फ दिल्ली ही मिलेगी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, राइट। बाकी पोस्टों में क्या होता है कि जब आपको पोस्ट मिल जाती है, कुछ में रैंक के हिसाब से आपका एलोकेशन होता है, कुछ में रैंडम हो जाता है, राइट। जैसे सी ई डी ए रैंडम करता है आपका, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट के अंदर रैंक बेसिस है, तो ये अपना अलग-अलग है सबका। उसमें डाउट रहता है कि मेरा स्टेट मिलेगा नहीं मिलेगा, लेकिन इन पोस्ट में श्योर है कि मिलेगा। लेकिन इनकी कट ऑफ भी ज़्यादा जाती है, आपको ये पता है। ए एफ एच क्यू में सीटें ठीक ठाक है, तो अगर आपके नंबर अच्छे नंबर हैं तो चांसेस इसके भी बनेंगे। तीसरी पोस्ट आने से पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। जब से ये पोस्ट प्रेफरेंस का शुरू हुआ है, सी एच एस एल का एडमिट कार्ड आने चालू हो गए, लोगों के मैसेज बहुत ज़्यादा भर रखे हैं इनबॉक्स में मेरे। अच्छा, इनबॉक्स का मतलब है जब आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हो, वहाँ पर आप लिखते हो, वो भी मैसेज मैं देख रहा होता हूँ। आप मुझे पर्सनली जब मैसेज करते हो, राइट कॉर्नर पर जाके मैसेज का ऑप्शन होता है, तो वो मुझे डायरेक्ट मैसेज मिलता है। तो ये भरा पड़ा है मैसेज मेरे पास, इस वजह से थोड़ा टाइम लग रहा है रिप्लाई करने में। अच्छा, ये सर्विस मैंने पेड करना पड़ा है मुझे, मैं बता दूँ आपको। रीज़न उसका ये रहा है कि लोग वेट नहीं कर पा रहे हैं कि जैसे आपने अपना रिक्वेस्ट बोला, आपने मार्क्स भेजे कि मेरे ये ये हैं, बताइए आप क्या आप रह सकता है। कुछ होते हैं हल्के फुल्के डाउट, तो लोग वेट नहीं कर पाते। जैसे मैंने बोला कि दो दिन का टाइम दीजिए, एक दिन का, लेकिन लोग नहीं, तो इतने ज़्यादा मैसेज आते हैं कि मैं अपना काम नहीं कर पा रहा होता हूँ, इसलिए पेड करना पड़ा है मुझे। लेकिन ये देखो, पेड का ये मतलब नहीं है कि जो लोग मैसेज कर रहे हो उनका रिप्लाई नहीं मिलेगा, उनको भी रिप्लाई मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम चाहिए होगा मेरे पास, राइट। पेड वालों के लिए बता दूँ मैं आपको कि कैसे मैसेज करना है, क्या करना है। टेलीग्राम ज्वाइन करके आप अगर चाहते हो paid service तो आप ले सकते हो, बहुत नॉर्मल चार्जेस पे। ये नहीं करना पड़ रहा होता, सीजीएल में भी करना पड़ा मुझे, रीज़न था बहुत ज़्यादा मैसेज आ गए थे और मैं खुद परेशान, अपना काम पर फोकस नहीं कर पा रहा था। दैट वाज द रीज़न, यही इस बार भी रीज़न है मेरे लिए। और आप ये बिल्कुल मत रहिएगा कि बाकी यूट्यूब पे, टेलीग्राम पे अगर आप ऐसे मैसेज करते हो नहीं पेड है तो थोड़ा वेट बस करना पड़ेगा। आपको ये बात पता है कि यूट्यूब के कमेंट्स कोई नहीं छोड़ता, मैं किसी भी तरह के सवाल के जवाब आप मुझसे जुड़े हो तो ये बात मुझसे अच्छे से जानते हो कि मैं हर एक, चाहे आप तीन तीन बार एक ही सवाल पूछते हो, मैं रिप्लाई ज़रूर करता हूँ, राइट। तो जिनको भी paid service लेनी है आप मुझे पर्सनल मैसेज कर देना, बहुत ज़्यादा चार्ज नहीं, बहुत नॉर्मल है। अच्छा, paid service में है क्या, document Verification तक, जब तक आपका document Verification नहीं होगा तब तक आपको पूरी हेल्प मिल जाएगी पोस्ट प्रेफरेंस से रिलेटेड। कोई भी हेल्प चाहिए कॉल के थ्रू, मैसेज के थ्रू, सब रहेगा। जुड़ा रहूँगा मैं document Verification तक। सीजीएल की काफ़ी बड़ी जनता मेरे साथ जुड़ी थी, राइट, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है इसके लिए रिगार्डिंग लेकर के, ठीक है। और ये आपकी पर्सनल चॉइस है, कोई फोर्स नहीं है, आपको नहीं लग रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आप मुझे मैसेज करिएगा, नॉर्मली चलता रहेगा रिप्लाई। अच्छा, तीसरी जो पोस्ट मैं ले रहा हूँ वो है M E I T Y, ministry of electronics and information technology. अच्छा देखिए बच्चे, मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स जो आपका है, यानी आई टी मंत्रालय जो है, ये पूरी इंडिया में एक ही जगह पर है, मतलब इसकी पूरी ऑल इंडिया में एक ही ब्रांच है, वो है दिल्ली में। ये मैं इतना श्योर से इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसकी यूडीसी की पोस्ट थी दिल्ली में, यूडीसी सी अठारह में थी और वो श्योर शॉट दिल्ली में ही थी। और ये है ही सी जी ओ कॉम्प्लेक्स आपका है, जहाँ पर नॉर्थ रीजन का आपका एडमिट कार्ड है, एडमिट कह रहा हूँ, नॉर्थ रीजन का जो हेड क्वार्टर है एसएससी का, वहीं पर आपका ये इसका भी ऑफिस है, सी जी ओ कॉम्प्लेक्स वहीं पड़ता है। तो ये आपका वहीं पर ऑफिस है। तो इसका श्योर शॉट दिल्ली में होता है। इसकी बिल्डिंग बहुत अच्छी है, शानदार है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, जैसे एम ई ए का है तो इसका भी अच्छा है, इसको भी आप देख सकते हो। अच्छा, इसके अंदर भी डिपार्टमेंटल एग्जाम होता है। देखो, एक प्रमोशन होता है एलडीसी का नॉर्मल, जिसमें आप आठ साल या सात साल की सर्विस पूरी करते हो, तब जाकर के आप कहीं यूडीसी बनते हो और अगला प्रमोशन होता है। तो प्रमोशन स्लो है, ये सब जान रहे होते हैं। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स वाले में पाँच साल की सर्विस पूरा करने के बाद डिपार्टमेंटल एग्जाम दे करके आप अदर ग्रेड पे की जॉब पर जा सकते हो, ये इसका बेनिफिट रहता है। तो ये देख सकते हो आप, ठीक है ना। कई बार इनका लोगों को नॉलेज नहीं रहता, लोग नहीं भर पाते कन्फ्यूजन के चक्कर में, तो दिल्ली चाहिए तो ये आपको मिल जाती है, राइट। अच्छा, चौथा पोस्ट में देखो, पोस्टें सारी हैं, कवर कर पाना मुश्किल हो पाता है, वीडियो लंबी हो जाती है, सारा डिटेल मैं लेके आ रहा हूँ, चैनल पे बने रहना सब कुछ। अच्छा, postal assistant, circle assistant, sorry sorting assistant, मतलब डाकघर वाले के लिए पोस्टल असिस्टेंट का स्टेट वाइज लोगों के पास नहीं है, तो आप प्लीज़ टेलीग्राम चैनल पे मुझे मांग लीजिएगा इनबॉक्स करके, या फिर वैसे लिख दीजिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई कर दूंगा। देखो, सीबीआई का बता दूं मैं आपको, चौथी पोस्ट मैंने सीबीआई लिया है। सीबीआई की मैक्सिमम जो पोस्टिंग होती है वो दिल्ली होती है, लेकिन ये श्योर शॉर्ट मैं नहीं कह रहा हूँ। देखो, मैंने सीबीआई को अगला इसलिए उठाया, उठाने के लिए पोस्ट अगली मैं वाइस प्रेसिडेंट वाला भी लिख सकता था, और भी पोस्टें हैं जैसे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स हो गया, लेकिन उसमें एक एक सीट है, वो बात नहीं होती। सीबीआई में वैकेंसी थोड़ी ज़्यादा है, तो सीबीआई में एक तो लोगों का अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है सीबीआई के प्रति। दूसरा मैं आपको ये बता दूं कि सीबीआई की मैक्सिमम पोस्टिंग दिल्ली में ही होती है, लेकिन ये श्योर नहीं है, ऑल इंडिया इसके ब्रांचेस होते हैं तो वो भेज सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम 80 टू 90 परसेंट पब्लिक यहीं पर प्लेस्ड होती है। रीज़न है यहाँ पर बहुत बड़ा वर्क फोर्स होता है काम करने का, क्योंकि यहीं से ऑपरेट होता है, दिल्ली से ही मैक्सिमम जगह का रीजनल ऑफिस भी ऑपरेट होते हैं, राइट। अच्छा, इसमें सीबीआई में कोई ट्रांसफ़र का फिक्स पॉलिसी नहीं है, ध्यान रखना कि इतने साल की सर्विस कर लोगे तो यहाँ हो जाएगा, कहीं पर भी ट्रांसफ़र कर देते हैं, इसमें कोई वो नहीं है। लेकिन एक टाइम पीरियड की बात करते हैं, मतलब कहने का ये मोटिव है कुल मिला के कि ट्रांसफ़र का कोई पॉलिसी बहुत इसमें नहीं है, स्ट्रिक्ट रूल। और बहुत सारे लोग इसको लेकर के हेक्टिक में भी रहते हैं इस जॉब को लेकर के, लेकिन नॉर्मल आपका काम रहेगा, आपका काम मेन फाइलों का ही रिलेटेड है। कुछ विंग्स होते हैं जहाँ पर चार विंग्स होते हैं, उसमें आपको ट्रांसफ़र कर सकते हैं उसमें, राइट। फाइलों का काम होता है, आपको बिल वगैरह देखने होते हैं या फिर किस सेक्शन में डाला गया वो काम आपको देखना रहेगा। इसमें तीन साल जब सीबीआई में वैसे सब इंस्पेक्टर के लिए भी, एलडीसी के लिए भी, सभी के लिए तीन साल की सर्विस पूरी करने के बाद ये डिपार्टमेंट पर डिपेंड करता है कि जैसे आपका सीएजी के अंदर हो आप, तो सीएजी के अंदर आप दो साल की सर्विस पूरी करते हो तो आप डबल ए ओ के लिए अड़तालीस सौ ग्रेड पे के लिए एलिजिबल हो जाते हो। एक एग्ज़ाम होता है डबल ए ओ का, एस का पेपर होता है वो। वैसे इसके अंदर भी तीन साल की सर्विस पूरी करने के बाद सब इंस्पेक्टर के लिए L D C S I के लिए क्वालिफाई हो जाता है आपका और एसआई की पोस्ट के लिए क्वालिफाई हो जाते हो। अगर वो निकाल लेते हो तो वो ग्रेड पे अच्छी है, आपको पता ही है, और सीबीआई की एसआई की पोस्ट मिल जाती है आपको। तो ये एक बेनिफिट है आपका, बहुत सारे लोग क्लियर करते हैं डिपार्टमेंटल एग्जाम, तो ये भी आपके लिए बेनिफिट है। तो ये कुछ मैंने पोस्टें उठाई हैं इस वीडियो में, ये चार पोस्टें मैंने उठाई है। सीबीआई आप देख लीजिएगा, थोड़ा सा हेक्टिक रहता है, वर्कलोड थोड़ा ज़्यादा रहता है, इस वजह से टाइम ना मिल पाए तैयारी के लिए। लेकिन मेरी जो सजेशन है आपको कि आप एक बार पूरा एक एक पोस्ट अच्छे से देख देख करके आराम से ऑर्डर भरिएगा। मेरी हेल्प पूरी मिल रही है आपको, कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक है। कमेंट में करिए, वहाँ करिए, टेलीग्राम पे करिए, यूट्यूब के नीचे करिए, सब जगह पर मैं फ्री होकर रिप्लाई कर रहा हूँ आपको। जिनकी एडमिट कार्ड आ गए, जैसे कोलकाता वालों के आ गए हैं, मेरी फोकस पहले उन पर है ज़्यादातर। बाकी आप अगर किसी और रीजन से हो तो ज़्यादा लेट ना करिए आप, आपका भी जल्दी आ जाएगा। अपना प्रेफरेंस अपने हिसाब से सेट करिए, चाहे आपकी प्रेफरेंस स्टडी हो, चाहे आपकी पोस्टिंग होम पोस्टिंग का हो प्रेफरेंस, चाहे आपका प्रमोशन का हो, उसी हिसाब से आपको सेट करना पड़ेगा, क्योंकि सबकी रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है, सबकी ज़रूरतें अलग-अलग होती है, तो आपको अपने ही अकॉर्डिंग देखना पड़ेगा, राइट। गर्ल्स कैंडिडेट का सबसे ज़्यादा मैसेज है कि सर होम स्टेट का ही देखना है, उनको पोस्ट से मतलब ही नहीं है, और वो सही भी है, कई अच्छे स्कोर पर भी है, तो वो अपना अपना सबका होता है, ठीक है। तो आप ये देखिएगा चार पोस्टें, और पोस्टें मैं अगले लेके आ रहा हूँ आपको, राइट। और सभी पर मैं बातें कर रहा हूँ किसकी कहाँ कहाँ हो सकती है, स्टेट वाइज भी बता दूंगा मैं आपको। और आप, आप करिए, किसी का सर्टिफिकेट को लेकर के भी इशू है मुझे मैसेज करिए, कोई भी हेल्प चाहिए मैं आपके साथ पूरी तरह से जुड़ा हुआ हूँ।